विशु विख्या शक्ति पीठ ज्वाला मुखी में श्रावन नवरात्रों में अश्टमी पूजन की धूम रही शक्ति पीठ ज्वाला मुखी में हजारों की संख्या में शरधालू अश्टमी पूजन के लिए ज्वाला जी पहुँचे सुभा से ही लंबी लाइने लंगर भवन से मुख्य मार्ग तक पहुँच गई ज्वाला माता को आज विशेश हलवे पूरी वच्चने का भोग भी लगाया गया पंजाब अन्य परदेशों से काफी संख्या में शरधालों ने पूजार्चना और अश्टमी पूजन किया भगतों ने मा ज्वाला मुख्य का शुबाशिरवात प्राप्त किया और हलवा पूरी का भोग ज्वाला मा को लगाया और कन्या पूजन किया पुजारी वन्यास सदसे अवी निंदर शर्मा ने बताया कि आज अश्टमी का दिन है और इस दिन महागारी के रूप में दुर्गा माता की पूजा की जाती है उन्होंने कहा कि अश्टमी पूजन का विशेश महत्व होता है अमchnitt अम्माला हरियाना से माजवाला जी के दर्सनों के लिए हैं बहुत अच्छी परकार जी के बध़़िया दर्सन वे हमिल करवाया और बहुत ही बढ़िया पूजारी यां का बहुत सहयोग बहुत हे हर इनसान को माता वे अश्टमांदेते हैं लोग बड़े घर संब ऑट साफटों कीति कि सूकुलबाकस की बहुत ऐसे कर रहे उज्वल हमाचल के लिए ज्वाला मुखी से पंकज शर्मा की लिपो दिस न्यूज इस ब्रॉट चूब आए ग्रेंगो इंटो नेशनल स्कूल नगरोटा बगवा is spreading his different colors of glory in terms of holistic and value based education among the students Dr. J. R. Karsha, director Rainbow Group of Schools, Delhi and Himachal, has a wide vision in terms of education school organize many activities and competitions in terms of curricular and nonturricular areas for all round development of students प्रीजिकर इस्टेश संक्रादिए ज्यविट्जी फिस्यो थेर फिरिप बीजु बीज आफ मुरिम अजुंज करद तेर न01 की मुरूच, बीजु貴 कि अपर भूरिम फिर नेयेन सेघिट्ट पूलगप difन अजिद द्सयप नेफ़़्िवा समथ बीजद दें अपर खूला टरौबली अज्टी चाहि़िए। प्रेट इम अरेशिका औिस जा प्रेश्टोर है।